स्वागत है आपका win IAS के यूट्यूब चैनल पर। आज हम लोग इस वीडियो में 11 जुलाई को जो general studies paper one part A का पेपर हुआ था उसके 3 मार्कर्स को डिस्कस करेंगे। तो चलिए देखते हैं पहला प्रश्न क्या है। पहला प्रश्न पूछा गया है वेटिकन सिटी के बारे में। तो वेटिकन सिटी के बारे में तीन जो प्रमुख बातें हैं वो ये हैं कि ईसाई धर्म का जो प्रमुख संप्रदाय है रोमन कैथोलिक, उसका जो चर्च का ये केंद्र है, सबसे छोटा देश है दुनिया का, और रोमन कैथोलिक धर्म के सर्वोच्च धर्मगुरु पोप का निवास है। यह आकर्षक गिरजाघरों, मकबरों तथा कलात्मक प्रसादों, प्रसादों से तात्पर्य है पैलेस के अलावा वेटिकन के संग्रहालय तथा पुस्तकालय के लिए जाना जाता है। तो ये तीन प्रमुख बातें हम लोगों को वेटिकन सिटी के बारे में यहाँ पे लिखनी है। दूसरा हम लोगों का जो प्रश्न है वो है फैमिलियर लेटर्स किसकी रचना है, ये पूछा गया है। तो ये फ्रांसिस्को पेट्रार्क की रचना है जो पुनर्जागरणकालीन एक साहित्यकार थे। इस रचना में उन्होंने प्रसिद्ध विद्वानों को संबोधित किया है जैसे कि सिसरो, वर्जिल और हारिस। तीसरा प्रश्न बिल ऑफ राइट्स था। बिल ऑफ राइट्स यानी अधिकारों का विधेयक सबसे पहले इंग्लैंड की संसद द्वारा दिसंबर सोलह सौ नवासी या 1689 में पारित एक अधिनियम था, कानून था, जिसके द्वारा संवैधानिक मामलों और नागरिक अधिकारों को स्थापित किया गया ब्रिटेन में। और इसे इंग्लैंड की गौरवशाली क्रांति जो 1688 में हुई थी उसके बाद लाया गया। तो ये तीन बिंदु जो हैं, तीन पॉइंट हैं, बिल ऑफ राइट्स के लिए पर्याप्त हैं। अगला जो हम लोगों का प्रश्न है उग्र राष्ट्रवाद। यह एक ऐसी विचारधारा है जिसमें राष्ट्रीय हितों को सर्वोपरि माना जाता है। राष्ट्रीय हितों को पूरा करने के लिए संघर्ष किया जाता है हथियारों के साथ, हिंसा के साथ, मतलब all interest are below national interest, यानी सभी तरह के जो हित होंगे वो राष्ट्रीय हित से नीचे होंगे। जैसे हम लोग देखते हैं कि हिटलर ने जर्मनी में उग्र राष्ट्रवाद को बढ़ावा दिया और उग्र राष्ट्रवाद के पनपने के कारण ही जर्मनी में हिटलर स्थापित हो सका, वहाँ का नेता बन सका वो। बीसवीं शताब्दी के प्रथम दशक में भारत में भी उग्र राष्ट्रवाद का उदय हुआ, जिसके कारण अनुशीलन समिति जैसी संस्थाओं का गठन किया गया। आगे चल करके 1924 में हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन का गठन हुआ, जो कि दूसरा चरण था उग्र राष्ट्रवाद का। तो उग्र राष्ट्रवाद के बारे में हमको ये बातें लिखनी। एक तो ये क्या है, यानी विचारधारा है, इसमें क्या होता है, संघर्ष होता है, हितों को, राष्ट्रीय हितों को सर्वोपरि माना जाता है, देश सबसे बड़ा और महत्वपूर्ण बन जाता है लोगों के लिए, और इसका उदाहरण लिखना है। अगला जो हमारा प्रश्न है वो है प्रथम विश्व युद्ध के तीन सामाजिक प्रभाव लिखिए। तो और भी प्रभाव हैं, जो तीन प्रमुख प्रभाव मुझे लगे वो इस प्रकार हैं कि नारी आंदोलन को बल मिला। जब प्रथम विश्व युद्ध में पुरुषों को युद्ध के लिए जाना पड़ा तो घर का काम खर्च चलाने के लिए महिलाओं को कार्य करने पड़े। महिलाओं को घर की चारदीवारी से निकल करके फैक्ट्रियों में काम करना पड़ा, जिसके कारण उन्हें एक आज़ादी मिली और इसे वुमन लिब मूवमेंट का नाम भी दिया गया या नारी स्वतंत्रता आंदोलन भी कहा गया। दूसरा पॉइंट है कि नस्लीय श्रेष्ठता की भावना इस युद्ध में समाप्त हो गई। जैसे पहले एक विचारधारा थी कि यह देश अमुक देश जो है इस देश से सुपीरियर है, बेहतर है। जैसे जापान और रूस, रूस को बड़ा बेहतर माना जाता था, लेकिन प्रथम विश्व युद्ध में रूस की पराजय के बाद जब जापान ने उसको पराजित कर दिया तो यह एक मिथक साबित हुआ। युद्ध के कारण अल्पसंख्यकों की समस्या भी सामने आई और उसके समाधान के लिए प्रयास किए गए। तो ये तीन बिंदु हम लोगों को यहाँ पे लिखने हैं। अगला जो प्रश्न है वो है धर्मनिरपेक्ष साहित्य। एक ऐसा साहित्य जिसकी विषय वस्तु धर्म से संबंधित न हो, और इस तरह का साहित्य गुप्त काल में रचा गया। जैसे उदाहरण के लिए हम लोग कह सकते हैं शूद्रक का मृच्छकटिकम, कालिदास का अभिज्ञान शाकुंतलम। पुनर्जागरण काल में यूरोप में भी इस तरह का साहित्य की रचना हुई। जैसे शेक्सपियर ने प्लेज और स्टोरीज लिखी, जिनका जो सब्जेक्ट या कंटेंट था वो कोई ईश्वर या गॉड नहीं था, उसमें ह्यूमन बींग्स को या मनुष्यों को केंद्र में रख करके रचना की गई। तो ये धर्मनिरपेक्ष साहित्य है। अगला जो प्रश्न है वो है नवीन मुसलमान। जलालुद्दीन खिलजी से पराजित होने पर लगभग 2000 मंगोलों ने उसकी अधीनता को स्वीकार किया और दिल्ली के बाहरी क्षेत्र में रहने के लिए रेडी हो गए, तैयार हो गए, वहीं बस गए। इसीलिए उस क्षेत्र को मंगोलपुरी के नाम से जाना जाने लगा। आज भी मंगोलपुरी दिल्ली में एक क्षेत्र है, एक जगह है। इन्होंने इस्लाम को अपना लिया था, इसलिए इनको नवीन मुसलमान कहा गया। बाद में जलालुद्दीन ने अपनी पुत्री का विवाह इन्हीं मंगोलों के सरदार उलगू खां के साथ कर दिया था। अगला जो प्रश्न है वो है स्कंद गुप्त। ये गुप्त वंश के एक प्रमुख शासक थे जिनका शासनकाल था 455 एडी से 467 एडी तक। इनकी राजधानी पाटलिपुत्र। इन्हीं के काल में कबीलाई हुणों ने आक्रमण किया और इन्होंने उन्हें पराजित किया था। सुदर्शन झील पर इन्होंने बाँध बनवाया और उसको रिपेयर करवाया था। तो ये तीन महत्वपूर्ण बिंदु हम लोगों को स्कंद गुप्त के बारे में लिखना है।
अगला प्रश्न मौखरी वंश के बारे में है। तो गुप्त काल के पतन के बाद मौखरी वंश ने पाँच सौ चौवन एडी से 606 एडी, 554 एडी टू 606 एडी जो सामान्यतः माना जाता है वो इनका शासन काल है। पश्चिमी उत्तर प्रदेश के क्षेत्रों पर शासन किया। इनकी राजधानी कन्नौज थी और इनके प्रमुख शासक हुए ईशान वर्मन और सर्ववर्मन वर्मन। 606 एडी, 606 ईस्वी या 606 एडी में मौखरी वंश के शासक ग्रहवर्मन की हत्या के बाद वहां के लोगों ने हर्ष को अपना शासक स्वीकार कर लिया, क्योंकि ग्रहवर्मन हर्षवर्धन के बहनोई थे, हर्षवर्धन की पत्नी के, सॉरी, हर्षवर्धन की बहन के पति थे, इसलिए उनकी मदद के लिए हर्षवर्धन को जाना पड़ा और इस तरह से मौखरी वंश की जगह पुष्यभूति वंश ने ले ली 606 एडी ऑनवर्ड्स। अगला जो प्रश्न है वो है गुर्जर प्रतिहार वंश। यह राजपूतों की एक शाखा थी जिसने शुरू में उज्जैन तथा बाद में कन्नौज में शासन किया। इस वंश के नागभट्ट प्रथम ने, जिनका शासनकाल 730 एडी टू 756 एडी था, इस वंश को एक श्रेष्ठ वंश के रूप में स्थापित किया। इसके अन्य योग्य शासक थे नागभट्ट द्वितीय, मिहिरभोज और महेंद्रपाल। अगला जो हम लोगों का प्रश्न है वह है कर्पूर मंजरी। यह संस्कृत के प्रसिद्ध नाटककार राजशेखर द्वारा रचित एक प्राकृत का नाटक है। प्राकृत भाषा के प्रमुख नाटकों में इसका बड़ा ही महत्वपूर्ण स्थान है और इस शतक में दिखा, इसे शतक कहा गया है कि राजा चंद्रपाल ने कुंतल राजपुत्री कर्पूर मंजरी से विवाह करके चक्रवर्ती पद को प्राप्त किया था। यहाँ तीनों बातें हम लोगों ने लिख दी हैं जो कि किसी भी रचना से संबंधित लिखी जानी चाहिए 3 marker के लिए। लेखक कौन है, किस भाषा का है, कितना महत्वपूर्ण है और इसका कंटेंट क्या है, इसके विषय वस्तु क्या है। अगला जो हम लोगों का प्रश्न है वह है भक्ति आंदोलन के कोई 3 कारण लिखने थे। तो पहला कारण लिख सकते हैं कि हिंदू धर्म जटिल हो चुका था, लोगों को एक ऐसे विकल्प या एक ऐसे विचारधारा की तलाश थी जो आसान हो, सरल हो, जिसको जीवन में आसानी से पालन किया जा सके। दूसरा, मंदिरों और मूर्तियों का विनाश कर दिया गया था, तो संतों ने एक अलग माध्यम निकाला ईश्वर से जुड़ने का और लोगों को प्रेरित किया कि मंदिर भी जाने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि आप कहीं भी रह करके ईश्वर से अगाध प्रेम करके जुड़ सकते हैं। और तीसरा, समन्वय की भावना, क्योंकि मुस्लिमों को हिंदुओं के साथ रहते हुए समय हो चुका था, तो एक ऐसी विचारधारा की आवश्यकता थी जिसमें प्रेम की बात हो, जिसमें ईश्वर से जुड़ने की बात हो। तो ये तीन प्रमुख कारण थे जिसके कारण भक्ति आंदोलन का उदय हुआ।
अगला जो प्रश्न है वो है बेगम हजरत महल। ये अवध के नवाब वाजिद अली शाह की पत्नी थी। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का लखनऊ से इन्होंने नेतृत्व किया था क्योंकि इनके जो पुत्र थे वो अवयस्क थे। अंग्रेजों ने जब दोबारा लखनऊ पर कब्जा कर लिया तो ये नेपाल पलायन कर गई थी और माना जाता है कि उनकी मृत्यु वहीं पे हो गई। तो ये तीन प्रमुख बातें हैं जो बेगम हजरत महल का एक संक्षिप्त परिचय देती हैं। अगला जो प्रश्न है वो है वांडीवास का युद्ध। तो जब भी कोई युद्ध हो उसके डेट को लिखना होता है, डेट याद नहीं है तो ईयर जरूर लिखना चाहिए। तो यह युद्ध 22 जनवरी 1760 को अंग्रेजों और फ्रांसीसियों के बीच एक निर्णायक युद्ध था। निर्णायक इसलिए क्योंकि इसके बाद फ्रांसीसियों का पतन हो गया भारत में। स्थान वांडीवास जो कि वर्तमान में तमिलनाडु में है, और ब्रिटिश कमांडर सर आयर कोट ने फ्रांसीसी कमांडर काउंट डी लाली को पराजित किया था। तो ये तीन बिंदुओं से वांडीवास के युद्ध के बारे में एक संक्षिप्त जानकारी प्राप्त हो जाती है। अगला जो प्रश्न है वो है हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन। 1924 में सचिंद्रनाथ सान्याल और उनके साथियों के द्वारा स्थापित यह क्रांतिकारी संगठन था जिसे पूर्वी बंगाल में स्थापित किया गया था और इसका उद्देश्य था सशस्त्र क्रांति के द्वारा भारतीय गणतंत्र की स्थापना करना। इस संगठन ने काकोरी ट्रेन कांड या काकोरी ट्रेन षड्यंत्र को अंजाम दिया था। तो ये तीन प्रमुख बातें हैं जो हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन के बारे में हमें लिखना चाहिए और इससे हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन के बारे में एक संक्षिप्त जानकारी प्राप्त हो जाएगी। इस तरह से 3 marker को अटेम्प्ट करने की कोशिश करें क्योंकि 3 marker में हमेशा प्रमुख बातों को लिया लिखा जाता है जिससे कि उस विषय के बारे में एक संक्षिप्त स्पष्ट जानकारी मिले और तभी अच्छे नंबर आते हैं। प्रयास करते रहिए, 3 marker बेहतर होते जाएंगे समय के साथ। Thank you.